हेलो दोस्तों आज के ये वीडियो में आपन देखेंगे ट्रिक्मामेट्री का एक कुश्चन है और जो की जे ही में जे ही एडवांस और अलग-अलग स्टेट के जो इंजिनेरिंग सी टीज है उसके लिए इंपॉर्डन कुश्चन है और पुश्चन क्या है देखलो इफ a plus b plus equal to pi दिया है तो आपको प्रूव क्या करना है मतलब एक conditional identity का उश्चन है क्या करना है देखो कॉट a वार्टू ब्लस कॉट b वार्टू ब्लस कॉट c वार्टू is equal to cot a वार्टू into cot b वार्टू into cot c वार्टू लाना है ठीक है तो अब आपन देखेंगे कि कैसे यह मिलेगा तो सीधा सीधा एप्रोच इसमें मतलब एक shortcut approach में बता देता आपको क्या करना है इसमें तो यहां पर अब फॉर्स्ट स्टेप जो apply करने वाले है वो देखो 10 a by 2 प्लस b by 2 is equal to 10 pi by 2 minus c by 2 यह वाला step अपने apply करेंगे कहां से आया यह step देख लो a plus b plus c equal to pi है बराबर जाए तो a plus b equal to a by minus c तो आप 2 से divide कर दो तो यह जाएगा a by 2 plus b by 2 जाएगा pi by 2 minus c by 2 क्यों 2 से divide किया है क्योंकि अपने को a by 2 by 2 c by 2 चाहिए राइट ओके यहां तक सबको तो clear हो गया होना तो देखो a by 2 plus b by 2 क्या आया pi by 2 minus c by 2 तो मैंने देखो यहां पर लिखा है tan in bracket a by 2 plus b by 2 तो उसी को यह अपन क्या लिख सकते है देखो pi by 2 minus c by 2 ओके चलो अब अपन क्या करेंगे next step जो है next step यहां पर tan by by 2 minus c by 2 लिखा जा सकता है cot c by 2 कैसे जब कैसे देखो बेटा यह है tan pi by 2 minus theta का arrangement और tan by by 2 minus theta रहता है cot theta allied angle तो theta को ने बेटा c by 2 राइट चलो तो इसलिए यह cot c by 2 आ गया अब यहां पर आप अच्छे से देखेंगे तो यह tan a plus b का arrangement है तो tan a plus b का formula apply करेंगे तो क्या आ जाएंगा देखो तो यहां आ जाएंगा बेटा tan a by 2 plus tan b by 2 upon 1 minus tan a by 2 into tan b by 2 बड़ अपने को पूरा जो अंसर है काई के डर्म्स में जाएं cot के डर्म्स में जाएं तो अब मैं क्या रहूंगा यहां पर जो पूरे डर्म्स है इसको cot में गनवाट करता हूँ कैसे देखो 1 upon cot a by 2 आ जाएंगा इधर आजाएंगा 1 upon cot b by 2 आ जाएंगा divided by 1 minus cot a by 2 into cot b by 2 यहां पर 1 upon आएंगा ठीक है यह 1 upon में लिख देखेंगे ठीक है यहां जाएंगा 1 upon cot a by 2 into 1 upon cot b by 2 cot में गनवाट कर दिये है और इधर cot c by 2 चल रहा है अब थोड़ा cross multiply कर देखेंगे तो cross multiply करने बाद simplify करने बाद ही आजाएंगा cot b by 2 plus cot a by 2 numerator में upon cot a by 2 into cot b by 2 कहां पर यह मैंने इनको cross multiply कर लिया है denominator में भी cross multiply कर लो तो हो आजाएंगा पेटा cot a by 2 into cot b by 2 minus 1 upon cot a by 2 into cot b by 2 आजाएंगा is equal to cot c by 2 यहां तक का simplification आपको clear हो गया हूंगा देख लो सीधा सीधा solve किये अपनने simplify किया एक बहुत हाइफाई step नहीं किरे अब यह यह वाला step cancel होंगा यह वाला term cancel हो जाएंगा तो फोन बचेंगा देख लो cot b by 2 plus cot a by 2 बचेंगा अपन cot a by 2 into cot b by 2 minus 1 is equal to cot c by 2 कुछ भी नहीं नीचे तो 1 लिख दो और अब सीधा सीधा cross multiply कर दो this into this this into this cross multiply करने के बाद ही आजाएंगा cot b by 2 plus cot a by 2 is equal to cot c by 2 multiply हो जाएंगा किसके साथ cot a by 2 into cot b by 2 minus 1 तो यह पूरा bracket open कर लेंगे तो क्या जाएंगा cot c by 2 into cot a by 2 into cot b by 2 यह इसको multiply हो और यह यहां पर multiply हो जाएंगा माइनस cot c by 2 ठीक है चलो अच्छेस देखलो हो गए अब यह माइनस वाला जोड़ा में इसको इज़र बेज़ दो तो यह थोड़ा अच्छेस लिख देंगे तो यह इसा दिखेंगा cot a by 2 plus cot b by 2 plus cot c by 2 is equal to cot a by 2 into cot b by 2 into cot c by 2 तो अपने को इसका पुरूट मिल गया है जो अपने गोल रखा था वह अच्छे हो गया राइट यह question को solve करने के और भी कुछ techniques है तो वह भी आपको मिल सकते लगता है तो आप comment भी कर सकते कोई issue नहीं शलो तो for more videos you can subscribe में channel और video अच्छे लगता है तो like करो share करो comment करो चलो thank you कर दो दो दियू